सो हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं best 5G gaming smartphone के बारे में, जो कि आपको 20,000 की प्राइसिंग पर देखने मिलेंगे और इससे आप हैवी से हैवी गेमिंग भी स्मूथली कर पाएंगे। और इसके अलावा अदर फीचर्स भी आपको काफी अच्छे देखने मिलेंगे, जैसे 120 twenty hertz high refresh rate display, 65 watt की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट और वहीं एट जीबी तक की बड़ी रैम का सपोर्ट देखने मिलेगा। और साथ ही दो ऐसे स्मार्टफोन के बारे में बात करेंगे जिसमें आपको डुअल 5G की कनेक्टिविटी भी देखने मिल जाएगी। तो गाइज, अगर आपका बजट बीस हजार के रेंज के आसपास है और आपको एक तगड़ा गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए तब ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होगा। वीडियो में एंड तक बने रहें और इस तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। बात करते हैं सबसे पहले पहले नंबर के स्मार्टफोन की। इसका नाम है Realme GT Master Edition 5G। फिलहाल के टाइम पर इस डिवाइस पर काफी अच्छा डिस्काउंट चल रहा है, तो आप चाहें तो इस स्मार्टफोन को परचेज कर सकते हैं। इसमें आपको 6.4 इंचेस की full H D plus super AMOLED display दी गई है, जिसमें 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट देखने मिल जाएगा। तो ओवरऑल गाइस, इसमें डिस्प्ले आपको काफी कमाल की देखने मिलेगी, काफी अच्छी स्मूथनेस इसकी डिस्प्ले में आपको देखने मिल जाएगी। और एक और अच्छी बात, इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर का सपोर्ट देखने मिल रहा है, जो कि काफी एक्यूरेट वर्क करता है। और साथ ही ये स्मार्टफोन काफी लाइट वेटेड है और इसका डिजाइन भी काफी अच्छा दिया गया है। तो भाई अब बात कर लेते हैं इसके कैमरा सेंसर की। इसका मेन सेंसर आपको 64 मेगापिक्सल का देखने मिल जाएगा और वहीं 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस देखने मिल जाता है। और वहीं फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का centre punch hole selfie camera देखने मिल जाएगा। तो प्राइस के अकॉर्डिंग इसका कैमरा आपको काफी अच्छा देखने मिल जाता है, काफी अच्छी पिक्चर्स इसमें आप क्लिक कर पाएंगे। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके पावर की। जिसमें आपको तैंतालीस सौ मेगाहर्ट्ज की बैटरी दी गई है, जिसे चार्ज करने के लिए पैंसठ वोट के फास्ट चार्जर का सपोर्ट दिया गया है, जो कि आपके स्मार्टफोन को काफी जल्द चार्ज कर देगा। फाइनली अब बात कर लेते हैं इसके प्रोसेसर की। तो इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 778G का पावरफुल प्रोसेसर देखने मिल जाता है, जो कि एक 5G chipset है, जिससे आप बिल्कुल ही मक्खन गेमिंग कर पाएंगे। और वहीं ये चिपसेट 6nm technology पर बेस्ड है, सो इसमें आप लंबे टाइम तक किसी भी गेम को हाई सेटिंग में खेल पाएंगे और इसमें आपको किसी भी प्रकार के हीटिंग का इशू देखने नहीं मिलेगा। और साथ ही इस स्मार्टफोन में 8 5G band का सपोर्ट दिया गया है, जिससे ये स्मार्टफोन और भी फ्यूचरिस्टिक स्मार्टफोन हो जाता है, जिससे आने वाले 5G network में इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो बात करते हैं इसके रैम स्टोरेज की। तो इसके छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी का प्राइस आपको वैसे तो छब्बीस हजार देखने मिलेगा, बट अभी के टाइम पर कार्ड वगैरह अप्लाई करके ये स्मार्टफोन आप बीस हजार की प्राइसिंग पर परचेज कर सकते हैं। सो गाइस, अगर आपको बीस हजार की प्राइसिंग पर कमाल की डिस्प्ले, तगड़ा प्रोसेसर, अच्छी कैमरा क्वालिटी और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट चाहिए, तब आप इस स्मार्टफोन को डेफिनेटली परचेज कर सकते हैं। तो गाइस बढ़ते आगे और बात करते हैं अगले स्मार्टफोन की। तो दूसरे नंबर पर आता है पोको X3 Pro।
तो गाइस इसमें आपको 5G connectivity का सपोर्ट तो देखने नहीं मिलेगा, बट इसमें प्रोसेसर काफी धमाकेदार दिया गया है, जिससे आप काफी हैवी गेमिंग कर पाएंगे। काफी अच्छी परफॉर्मेंस इसमें आपको देखने मिल जाएगी। बात करें डिस्प्ले की, तो इसमें आपको 6.67 इंचेस की full H D plus I P S L C display दी गई है, जिसमें गेमिंग के लिए 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट का सपोर्ट दिया गया है और वहीं इसमें सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट और फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। बात करें कैमरास की, तो इसमें आपको 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर दिया गया है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और दो दो मेगापिक्सल के दो सपोर्टिंग लेंस दिए गए हैं। तो इसमें क्वाड कैमरे का सेटअप दिया गया है और वहीं फ्रंट में 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने मिल जाता है। तो इस स्मार्टफोन की कैमरा परफॉर्मेंस आपको एवरेज से थोड़ा अपर लेवल की देखने मिलेगी। तो यहाँ पर आपको एक डिसेंट ही कैमरा देखने मिलेगा। चलिए बात करें इसके बैटरी की, तो इसमें आपको 5000 मेगाहर्ट्ज की बैटरी दी गई है, जिसे चार्ज करने के लिए 33 वोल्ट का चार्जर इन the box मिल जाएगा। तो बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 860 का प्रोसेसर दिया गया है, जो कि काफी धमाकेदार प्रोसेसर है और ये चिपसेट 7 एन टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। तो इससे आप काफी मक्खन गेमिंग कर पाएंगे और हैवी से हैवी गेम इसमें आप इजीली खेल पाएंगे। साथ ही इसकी परफॉर्मेंस को और भी बूस्ट करने के लिए इसमें 3.1 यूएफएस की स्टोरेज दी गई है और इस डिवाइस के अंदर भी आपको लिक्विड कूलिंग का सपोर्ट देखने मिल जाता है। और वहीं स्मार्टफोन डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ आता है, तो यहाँ पर भी आपका ऑडियो एक्सपीरियंस भी काफी अच्छा रहने वाला है। बात करें इसके रैम स्टोरेज की, तो स्मार्टफोन छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ उन्नीस हजार की प्राइसिंग पर देखने मिलेगा। वैसे तो इस स्मार्टफोन का प्राइसिंग आपको काफी टाइम पर सत्रह से अठारह हजार भी देखने मिल जाता है। तो गाइस अगर आपको कम प्राइसिंग पर एक अच्छा गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए तब आप इस स्मार्टफोन को डेफिनेटली देख सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने बजट को थोड़ा सा इंक्रीज कर सकते हैं तब आप Realme GT Master Edition को ही परचेज करना। तो बढ़ते आगे और बात करते हैं अगले स्मार्टफोन की। तो तीसरे नंबर पर आता है iQOO Z5 5G। तो यहाँ पर आपको iQOO की तरफ से काफी धमाकेदार प्रोसेसर दिया गया है, बट इस डिवाइस में आपको एक कमी देखने मिलेगी, इसमें आपको एमुलेटेड डिस्प्ले देखने नहीं मिल रही। अदरवाइज इसमें आपको काफी जबरदस्त फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि इसमें आपको 6.67 इंचेस की full H D plus I P S L C display देखने मिल जाती है। साथ ही गेमिंग के लिए 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेशिंग रेट का सपोर्ट दिया गया है और सिक्योरिटी के लिए साइड माउंट और फिंगरप्रिंट सेंसर देखने मिल जाएगा। बात करें इसके कैमरा सेंसर्स की, इसमें आपको ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने मिलेगा, जिसका मेन प्राइमरी लेंस 64 मेगापिक्सल का होगा और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस देखने मिलेगा और वहीं फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने मिल जाएगा। तो यहाँ पर प्राइस के अकॉर्डिंग इसका कैमरा सेंसर्स काफी अच्छे दिए गए हैं और वहीं इसमें पावर देने के लिए 5000 मेगाहर्ट्ज की बैटरी देखने मिल जाएगी, जिसे चार्ज करने के लिए 44 वॉट के फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने मिल जाता है। बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको मास्टर एडिशन के जैसा ही क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 178G के प्रोसेसर का सपोर्ट देखने मिलेगा। साथ ही इसके परफॉर्मेंस को और भी बूस्ट करने के लिए इसमें UFS 3.1 का सपोर्ट दिया गया है और आपको LPDDR5 की रैम दी गई है। साथ ही इस डिवाइस को हीटिंग से बचाने के लिए लिक्विड कूलिंग का सपोर्ट दिया गया है, तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी हीटिंग का इशू देखने नहीं मिलेगा और आप एक अच्छी और तगड़ी गेमिंग कर पाएंगे। लेकिन गाइस इसमें आपको दो 5G बैंड का सपोर्ट देखने मिलेगा, तो यहाँ पर आपको फ्यूचर में 5G कनेक्टिविटी में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। साथ ही ये डिवाइस डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ आता है। बात करें रैम स्टोरेज की, तो स्मार्टफोन आपको eight G B RAM one twenty eight G B storage के साथ देखने मिल जाएगा। फिलहाल के टाइम पर अमेज़न पर 3000 तक का डिस्काउंट देखने मिल रहा है, जिससे इसे आप 21,000 की प्राइसिंग पर परचेज कर पाएंगे। सो गाइज अगर आपको एक तगड़ी गेमिंग वाला स्मार्टफोन चाहिए तब आप इस स्मार्टफोन की ओर भी जा सकते हैं। तो गाइज ये थे 20,000 की प्राइसिंग पर आने वाले तीन सबसे बेस्ट पावरफुल गेमिंग स्मार्टफोन। तो अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज हमें कमेंट करके बताएं और इस तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर करें। Thanks for watching.